हेलो गाइस मैं हुनास और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल स्केचप हिंदी पर तो जैसे कि आप देख रहे हैं आज मैं आपको ब्रिक जो होती है उसकी कैलकुलेशन करने बताने वाला हूँ ठीक है तो हम ऐसा नहीं है कि हम कैलकुलेट करने किसी बुक्त के मताबिकूद मैं बस यह बताने वाला हूँ आज कि कोई भी तरीका हो चाहते है क्यूंकि आज कल मार्गेट में कई तरीके की ब्रिक्स हैं जैसे ये जो नार्मलं आप देख रहे हैं यहां पर तो यह जो है यह नार्मल्ल रेड ब्रिक सैं ठीक है कुछ जो bricks होती है आजकर fly-ass वाली bricks आ रही है जो ग्रेकलर की होती है वो उनका size अलग होता है ठीक है जो fly-ass partition के लिए जो आ रही है वो अलग होते है ठीक है तो मैं किसी एक पे consider नहीं कर रहा हूं लेकिन बस मैं छोटी सी जल्दी से आपको ये बताने वाला हूं कि आ आप कैसे calculate कर सकते है bricks को ठीक है चाहे कोई भी ऐसी चीज हो जिन्हें आप calculate कैसे कर सकते है ठीक है तो मिलते हैं एक छोटे से इंट्रों के बाद यह जो bricks है यह proper book के मुताबित है ठीक है तो आज में दो तरीक से बताने वाला हूं जैसे की एक तो यह हो गया कि कई लोग आपके अगर गाउं में अगर आप जाते हो किसी बताते हैं तो कई जगा यह आप से पूछा जाता है सीधा कि यह bricks आई तो आप इसे calculate कैसे करेंगे ठीक है इन ब्रिक्स को आप calculate कैसे करेंगे कि यह कितनी है ठीक है एक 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 की तो आप नहीं किनपा होगे न ठीक है तो यह चीज में आप आज आपको बताने वाला हूं और दूसरा कि यह जो walls होती है हमारी यह जो इस तरीके की walls है 9 इंचीज और 455 4.5 इंचीज के वा को दिखाता हूं मैंने आपके लिए कुछ पहले से प्रिपेर कर रखा है तो यह है जैसे यह देखिए आप देख रहे हैं इसमें मैंने आपको दिखाय कि एक तो यह हो गया है जैसे blocks की यह इंटे रख दी गई है और इन्हें कैसे calculate करें ठीक है मैंने साथ में यह भी रखा प्रॉपर ठीक है तो हम इस पर आते हैं तो एक जो block है उसमें हमें लेंथ प्रेत और हाइट मिल गई है ठीक है तो हम उसी के हिसाब से चलेंगे तो जो length मान लेते हैं उसे हम रखते हैं 3 foot 9 inch ठीक है जो width मान लेते हैं वो 3 foot 3 inch और जो height हो गई total वो 2 foot 3 inch है ठीक है तो इसमें bricks कितनी होंगी तो सबसे पहले तो आपको bricks calculate करने के लिए आपको bricks जो on site लग रही है आपको हमेशा calculate करने से पहले site पे जाकर देखना चाहिए अगर आपकी site start हो गई है तो अगर नहीं तो फिर हम standard provision के इसाथ से लेके चलते हैं या आपकी locality में जिस size का brick आ रहा है या जो कुछ भी है ठीक है standard के हिसाब से तो जो मैंने यहां पर brick ली है चलिए यहां पर तो एक तरीके से मेरे site हो है मेरे पास एटे हैं तो मैं उसके मुतावित चलूँगा ठीक है तो जैसे यह है तो एक brick का size इसमें क्या है कि जैसे यह 9 inches का है 4.5 inches और इसकी height जो है यह 3 inches की है ठीक है अब देख पा रहा है प्रॉपर तो यही चीज हम वहां कर लेंगे तो यह तो टोटल हो गया हमारे पास ठीक है टोटल और यहां जो होगा यह हमारा brick का size होगा एक तरफ ठीक है तो brick का size कितना हो गया length हो गया 9 inches का बिर्थ हो गई 4.5 inches का and height हो गया 3 inches का ठीक है तो normal अब क्या है कि एक brick को एक brick को इस पूरे volume से divide करेंगे एक brick के volume से ठीक है तो क्या आजाएगा total quantity आजाएगी कि उसमें कितनी bricks लगेंगी यह वहां पर कितनी bricks ठक्खी होई है normal मैं अभी यह नहीं कह रहा है कि bricks लगेंगे it means की motor जो होता है उसमें जो मसाला चुनाई के लिए जो लगेगा उसके साथ मैं बस अभी बता रहा हूं कि raw के इतना रखा जाएगा ठीक है तो इसकी volume क्या है तो सबसे पहले तो इन दोनों को एक ही उसमें लाएंगे या तो इसे इंच में कनवार्ट करें ठीक है तो इसे इंच में कनवार्ट कर लेते हैं इजी हो जाएगा तो यह टोटल हो जाएगा बारतिया चतिस और नौ छो पंद्रा फोर्टी फाइव इंचीज ठीक है और यह हो जाएगा छतिस सेटिस और उन चालिस ठीन इंचीज और यह 24 तीम 27 इंचीज ठीक है तो अब जो क्वांटिटी आएगी टोटल ब्रिक्स कितनी आएगी 45 इंटू में 39 इंटू में 27 डिवाइड़ भाई 9 इंटू में 4.5 इंटू में 3 ठीक है तो अब इसी को सीधा डिवाइड करते हैं तो यह तो जाकर 10 ठीक है और नाइन नौतिया 27 हो गए ठीक है और इस ठीक है और इस 3 से यह 3 खट जाएगा तो यहां टोटल कितने आएंगे 390 ब्रिक्स आएंगी ठीक है तो नौर्मल आप यह भी देख सकते हो इस मुर्तावित कि मैंने तो अभी जो यह निकाला था कि यह तीन फूट नौ इंच बाई तीन फूट तीन इंच और हैट में 2 फूट तीन इंच होई ठीक है तो इसको वॉल्यूम कितना हो जाएगा अगर मैं वॉल्यूम कैलकुलेट करूँ यह तो मैंने डारेक्ट ब्रिक्स निकाल दिये हैं ठीक है तो वॉल्यूम कितना होता अगर हम वॉल्यूम देखे हैं 3.75 इंटु में 3.3 इंटु में 2.25 ठीक है यहां प्ये भी यह मैंने गलत लिखा यह भी होगा टू फाइव ठीक है तीन इंचेज को पॉइंट टू फाइव लिखते हैं तो यह टोटल कितना वजाएगा तो इसे हम कैल्कुलेट कर लेते हैं अपना कैल्कुलेटर ओपन करके ठीक है तो हमारे पास था था थ्री पॉइंट सेवन इंटू में 2.25 ठीक है टोटल वॉल्यूम कितना है 27.4218 ठीक है इतना लेकर चलते 27.421875 तो यहां आया 27.421875 यह इतना प्रॉपर वॉल्यूम आया इसका अब आप देख सकते हैं कि एतना क्यूबिक क्या है क्यूबिक फिट है ठीक है यह इसका वॉल्यूम हो गया तो अब सिंपल सी बात क्या है कि अगर एक क्यूबिक फिट में मुझे निकालना हो एक क्यूबिक फिट में कितने प्रिक्स आएंगे तो नॉर्मल 390 को अगर मैं डिवाइड करूँ 27.421875 से ठीक है तो कितना आएगा तो हम यहां पर करते हैं सिकट 390 डिवाइड वाइड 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 27.421875 ठीक है इक्वल टू करेंगे तो कितना आएगा यहां पर 4.2 14.22 मतलब कि एक क्यूबिक फिट में 14.22 ब्रिक्स आएंगे लेकिन इसका वो क्या होगा इसका मतलब होगा कि यह आए एक फुट का वॉल नहीं बनाते हैं नो ते साड़े तेरा इंच की बनाते हैं लेकिन जब बेसमेंट में काम कर रहे होते हैं ठीक है तो वहां पर तो इस इसाब से यह नहीं कह सकते कि नाइन इंच की वॉल में लेकिन यह एक फुट का वॉल बनेगा तब इसका मतलब यह एक फिट यहां एक फुट यह एड एक फुट यह होगा तब यह एरिया एक फुट का ठीक है मतलब प्रॉपर एक क्यूबिक फूट होगा तब ठीक है तो अब चलते हैं कि calculate कैसे करें के नौर्मल कैलकुलेशन ऐसी होगी, ठीक है, अब हम आने, हमने ये देखा कि यहां पर जो ये है, वो प्रॉपर 390 ब्रिक्स आई हैं, तो हम पीखे कैलकुलेट करेंगे साथ के साथ, और सीखेंगे भी कैसे कैलकुलेट करते हैं, कि 390 ब्रिक्स वहां पे हैं, या नहीं है, और साथ में हम वॉल्स पे भी देखेंगे कि वॉल्स में कितना है तो वॉल्स का मैं सिंपल सा बता दू यहीं हाइट लेके चलते हैं जो यहां पे है ठीक है तो नॉर्मल जब आप देखेंगे जैसी यह देखे इस इस में साइज ही डाल लेता है ठीक है जैसे यह नॉर्मल वही है तीन फूट दो इंच तीन फूट नौ इंच की चोड़ाई है दो फूट तीन इंच हाइट है लेकिन इस बार जो विड्थ है यह नाइन इंच इस की वाल बना रहे हैं फिर उसके बाद हम यहीं सी चीज को यहां पर देखेंगे कि फोर पर इसकी दो फूट तीन इंच की आै लेकिन यह 4 इंच की वाल है और यह 9 इंच की वाल है है ठीक है तो अब हम इसी चीज को केल्कुलेट करेंगे वहां पर तो इस बार जो ब्रिक वाल का साइज है सबसे पहले तो 9 इंचीज का है ठीक है हाइट हो गई 2 फूट 3 इंच और जो वीर्थ हो गई वो हो गया 3 फूट 9 इंचीज सिंपल तो इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा वॉल्यूम हो जाएगा इसका 0.75 इंटू में 2.25 इंटू में 3.75 ठीक है तो इसे कल्कुलेट कर लेते हैं तो यह हो गया 0.75 9 इंच की वॉल्यूम हो गई इंटू में 2.25 इंटू में 3.75 ठीक है तो यह हो गया 6.3281.25 यह इतना क्यूबिक फीट इसका वॉल्यूम आया सिंपल 9 इंच की वॉल्यूम का तो इसका क्या होगा अब इसमें ब्रिक्स कितनी आएंगी अभी आपने देखा था कि एक क्यूबिक फीट में कितनी वॉल्यूम आती है 14.22 ठीक है तो उससे सिंपल इससे कल्कुलेट कर देंगे हम 6.3281.25 ठीक है तो यह कितना आज आएगा तो हम इससे कल्कुलेट करते हैं इंटू इसमें करेंगे हम 14.22 तो यह क्या आगया 89.98 ठीक है इसका मतलब की 90 ब्रिक्स आएंगे ठीक है 89.98 एट मेंस की 90 ब्रिक्स ठीक है इसी को अगर 4.5 की होगी तो कितनी आएगी तो कितनी आनी चाहिए सिंपल 45 ब्रिक्स ठीक है हम इसमें वेश्टेज वगरा एड नहीं कर रहे हैं अभी वेश्टेज हम थोड़ा लेके चलते हैं एक्स्ट्रा ठीक है लेकिन मैं अभी 00 कॉंटिटी आपको बता रहा हूं जो अंसाइट लगेगी ठीक है चलिए तो अब आते हैं यहां पे तो इसमें हमनें अभी देखा था कि साड़े-चार की वाल में 45 ब्रिक्स आएंगे तो हम कैलकुलेट करते हैं यहां पर जैसे एक दो तीन-चार-पांच पांच है हरे एक लाइन में दूसरी लाइन में भी 5 है एक दो-थीन-चार-पांच ठीक है तो एक अब हाइट्ट में कित 9, 5, 5, 45 हो गए, अब इसी में देखते हैं, ये bricks, तो यहां पर देखिए, ये 2 bricks आपस में जैसे हैं, ये 2 bricks तो यहां पर भी ये 2 ही bricks हैं, ठीक है, तो इसमें confused होने के जो होती हैं, तो एक लाइन में जितने bricks आएंगे, ऐसे भी वही bricks आएंगे, तो यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8, 9 और 10, ठीक है, और height में कितनी bricks हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो 10, 9 जा कितना हो गया, normal 90 bricks, ठीक है, जो अभी हमने calculate किया था, यही, हमने देखा था, 9 इंच की bricks में, 9 इंच की wall में, 90 bricks, और 44 की wall में, 45 bricks आएंगे, ठीक है, इस length और breadth और height में, ठीक है, normal, अब इसके बाद, इसमें हमने कितना निकाला था, 390, ठीक है, हमने यहां पर, आप देखिए, हमने यहां पर 390 bricks निकाले था, यह, ठीक है, तो अब इसे भी calculate कर लेंगे, normal, तो यहां एक एक करके calculate करते हैं, जैसे simple, आप को क्या करना है, कि एक line को calculate करनी है, और जितनी height में होगे, उसे calculate कर देंगे, ठीक है, तो यह देखिए, इसमें हमारी है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, और यह, चौदा, पंदरा, ठीक है, पंदरा bricks हैं, यह, एंड उसके height में कितने हो जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो पंदरा छक्के है, मतलब 15, 60, 90, टोटल हो जाएंगे, ठीक है, तो इसमें 90 होगे, लेकिन, और उसके बाद, इसी तरीके से इधर calculate करेंगे, तो एके करके calculate ही कर लेते हैं, और side में लिखते भी जाते हैं, ठीक है, तो अब ही, सबसे पहले हमें, एक side में कितना मिला, 90, अब दूसरे में आते हैं, इसमें, ठीक है, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और ये 10, ठीक है, ये 10 हो गए, और नीचे से कितने हैं, तीन और तीन, छे, तो मतलब 60 bricks, इसमें हो गए, तो यहां ये 60 हो गया, अब आते हैं, इधर, ये beach का है, तो इसमें देखें, मैंने आपको दिखाने के लिए adjust किया है, कि अंदर इस तरीके से भी हैं, जैसी ये रिखें, ये रखेंगे हैं, और ये वर्टिकली bricks को रखाएंगे हैं, ठीक है, उसके बाद देखें, इसमें कितने हैं, तो हम calculate कि एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, और इधर, ये कितने हैं, नहीं, ऐसे नहीं, और height में हम गिरेंगे, इस तरीके से, तो इसमें दो line गिरनी पड़ेगी, क्योंकि दो यहां पे हैं, उसको एक ही ले ले लेंगे हैं, नॉर्मली ठीक है, अगर मैं इसी bricks को इस तरीके से रखूं, तो बात तो वहीं पड़ेगी, बस मैंने दिखाने के लिए आपको इस तरीके से रखा था, यह देखें, ठीक है, तो ऊपर की line हम calculate कर लेंगे, नीचे से multiply करेंगे तो और नॉर्मली हो जाएगा, तो जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ताथ, नो, द 23, 24, 25, 26, 27, 28, and उसके बाद height में है यह, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो 28, 6 हो जाएगा, 28 इंटु में 6 करेंगे हम, तो 168 bricks यहां हो जाएगी, तो इसे मैं लिख लेता हूँ, 168, sorry, 168, ठीक है, अब इदार आते हैं, यह तो हो गया, परस्स लास्ट का यह बचा है, तो इसमें कितनी है, वही चीज, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, बारा चिटके, बहत्तर हो जागा, 72, तो यह हो गया, यहाँ पर, 72, अब इसे टोटल एड़ करेंगे, तो आठ, दो, दस, और नो, नो, और एक, दस हो गया, पीछे का जो एक पचा, ठीक है, उसको नो, एक, दस, दस और बारा हो गया, बाईस, और बाईस, और बाईस, और साथ हो गया, 29, ठीक है, यह नाइन हो हो गया, और दो और एक, तीन, तो यह 390 ब्रिक्स आ गया, ठीक है, तो हमने जो कैलकुलेट किया था, उसे यहाँ काउंट भी करके देख लिया, तो यह चीजे सही है, तो बस, नॉर्मली, अब यही चीज थी, हमने यहाँ पर एके करके देखा, यह कनफर्म कर लिया कि इतन कि एक लाइन में कितनी है, तो इसमें टूटल कितनी होगी, हम टूटल किल लेते हैं, एक एक करके नहीं, एक हाइट में, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरह, चौदा, पंदरह, सोला, सत्रह, अठारह, अठारह, उन 48, 49, 49, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 55, 55, 56, 57, 59, 69, 61, 62, 63, 64, 65, 65, 65, ठीक है, तो एक टॉप में 65 ब्रेक्स हैं, तो वैसे ही 6 यहाँ पे हैं, तो नॉर्मल हम जब यहाँ आएंगे, तो 65 फाइव, हिंटू में 6 है, तो 65 जा 30, 66 जा 36, एंड 3, 39, नॉर्मल एक ही बार मैंने क्या किया, यहाँ पे, सिर्फ टॉप को भीना, यहाँ पे एड्जैक्ट है, अगर यहाँ से कुछ ब्रिक्स गायव होती, जैसे इस में से मान लिजे कि यह ब्रिक्स, यह ब्रिक्स यहाँ जैसे गायव है, यह ब्रिक्स गायव होती है, तो फिर मैं क्या गरता, नीचे वाली लाइन को गिनता हो, एंड उसके बाद उपर वाली लाइन को, जो यह लाइन है, उसे भी एड्ड करके बाद में सब्स्ट्रेक्ट कर देता है, यह जैसे भी है, आपको उस तरीके से कर ल टेना है, ठीक है, तो आई होब की आपको यह चीज़ समझ में आ गई होगी, कि ब्रिक्स कैसे कल्कुलेट कर सकते हैं, आपको बढ़ने की जोत नहीं हैं, अब एक ही बार में गिनके उन्हें बता सकते हैं कि ओंसाट पर कितनी ब्रिक्स आई हैं, या नहीं आई हैं, ठीक है एक चीज़ और अगर कोई sketchup में देख रहा है जो sketchup यूज़ करते हैं इस software को तो मैं एक चीज़ बता दूँ कि इसमें आप volume भी निकाल सकते हो जैसे कोई एक quantity है ठीक है ये एक block बनावा है तो info में आप जब आप देखेंगे यहाँ पे आपको तो आपको यह मिल जाएगा कि इसकी कितनी volume है जैसे यह देखिए 121.5 एक brick की है ठीक है इसी तरीके से यहाँ पे मैंने इसी block को रखा था तो आप देखिए यहाँ पे आया था 27.42 इसका volume तो हम जब अपने यहाँ calculate कर र यही चीज हमारे यहाँ भी आई तो अगर आप कोई ऐसा एक solid object बनाते तो उसके में आपको यहाँ पे प्रॉपर वॉल्यूम भी दिखेगा ठीक है तो अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और informative भी होगी तो अकर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट में अपनी राय जरूर दें बागी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक यू